धन वो जो आपके पैसे को कहीं कोई हॉस्पिटल, कहीं कोई लॉयर, कहीं कोई पुलिस के पास ना ले के जाए धन वो जो आपके परिवार में शान्ती लाए अज हम बात करने वाले हैं वीनस के बारे में नमबर छे के बारे में, नमबर छे यानि वीनस, शुक्र, वैभाव का नमबर है, संपदावा नमबर है, प्रोस्परिटी, अबंडेंस, सम्रद्धी का नमबर है, हर प्रकार का वैभाव जुड़ा होता है, हर प्रकार की इंजॉयमेंट, हर प्रकार का एक प्रोस्परिटी से रिष्टों के अंदर काफी जादा interfere करते हैं दूसरे इनसे कई बार परेशान होते हैं जबकि ये दूसरों का ध्यानख रहे दोते हैं वीनस का मतलब अश्टलक्ष्मी भी होता है अश्टलक्ष्मी आठ प्रकार की संपदाएं होती हैं जो हमारे साथ में जुड़ी होती है आठ विद्याएं होती हैं जो हमारे जीवन को सम्रिद्ध बनाती है यहाँ पर हम अपने जीवन को हर प्रकार से मजबूत बना सकते हैं कई बार लोग समझते हैं के बल धन आने से जिंदगी मजबूत होती है ऐसा नहीं है आपका धन आपके किस कामा रहा है आपकी विद्या आपके किस कामा रही है यदि वो धन और विद्या दूसरों से सम्मंद खराब करने कामा रहे हैं तो उसका कोई माइना नहीं है उसका कोई मीनिंग नहीं है धन वो जो आपको बार-बार बिमार ना करे धन वो जो आपके पैसे को कहीं कोई हॉस्पिटल, कहीं कोई लॉयर, कहीं कोई पुलिस के पास ना लेके जाए धन वो जो आपके परिवार में शांती लाए आपके पूरे परिवार के पास में मजबूती लाए विचारों में भी, संस्कारों में भी और औरा के अंदर भी Venus हमारे पास या शुक्र हमारे पास में परिवार को हर प्रकार से मजबूत और संबुद करने का नूबर है ये आपकी वो ताकत है जो आपके Genetics में आपको मिलती है शुक्र वर्ड शुक्रानों से भी लिया जाता है आपका बेस आपके अंदर का वो तत्व जो कि आपका सबसे माइक्रो एलिमेंट है सबसे अंदूरूनी चीज जहां हम अपने पित्र भी देखते हैं जहां हम अपने आनुवनशिक ता अपनी जेनिटिक्स भी देखते हैं कई बार शुक्र को माता बोला जाता है कई बार शुक्र को पिता बोला जाता है शुक्र दोनों का रोल प्ले करता है शुक्र और व्रहस्पती को हम गुरू कहते है शुक्र को दैते गुरू और व्रहस्पती को देव गुरू शुक्र एक ऐसा गुरू है जो कि सामने वाले को एनलाइज कम करता है उसे दे देता है व्रहस्पती एनलाइज करके देता है गेज करके देता है पर शुक्र सामने जो भी है जो चाह रहा है उसे देता है वीनस वाले लोगों के पास में जब भी कोई आएगा खाली हाथ नहीं जाएगा चाहिए अपने घर में संकट खड़ा क्यों न कर ले पर सामने वाले को खाली हाथ नहीं जाने जाएगे इनके पास जो भी कुछ है राजा है अपनी जिन्दगी के थोड़ा होगा उसमें भी इंजोई करेंगे बहुत होगा उसमें भी इंजोई करेंगे इनकी personality ऐसी है आप impressed हुए बगार नहीं है सकते आप इनके साथ जुड़ना चाहेंगे इनके औरा में इतना प्यार है ये हमेशा occupied रहते हैं किसी काम में लिप्त रहते हैं गिरे रहते हैं चीजों से अपने आपको जोड़े रखते हैं सबसे अकेले पन का डर अकेले होने से काफी डर दे हैं ये भय होता है कि ये सब कुछ चला गया तो क्या होगा कई बार वीनिस ऐसा भी होता है कि कहता है मैं आपके लिए कुछ कर रहा हूँ पर वीनस का अपना खुद का स्वाथ होता है कई बार हम इसे देखते हैं कि हर काम की जड़ में केवल यही होते हैं इनका कोई भी एक्षन अपने से अलग नहीं होता सेल्फ लेस्नेस वाला एक्षन नहीं होता अपने को इंक्लूड करेंगे अपने आई को अपने एहम को इंक्लूड करेंगे पर वो कई भी दिखाई नहीं होता है वो एहम इतना बारिक होगा इतना सॉफ्ट होगा कि आप उसे पकड़ने ही पहते हैं कहीं समाज में मिलेंगे इनकी personality बहुत impressive है अपने आपको, अपने कपड़ों को अपने personality को carry करना जानते है जो पहनेंगे अच्छा लगेगा दूर से देखकर भी आपको मज़ा आ जाएगा इनका style, इनकी statement, इनकी personality unique होती है पर कई बार बहुत बुदास रहते हैं क्योंकि लोग इनकी advantage ले जाते है लोग इनका फायदा उठा ले जाते है दूसरों में जरूर से ज़ादा लिप्तो होते हैं दूसरों में जरूर से ज़ादा interest लेते हैं इसलिए अपनी insult भी कराते हैं अपने मादा-पिता परिवार का साथ कभी नहीं चोड़ते हैं ये ऐसा नमबर है जिसे हम WOMB भी कहते हैं अगर आप 6 नमबर को लिखा हुआ देखेंगे तो ऐसा लगेगा जैसे एक EMBREO होता है चाहे आप एक प्लांट के सीड को ले लें चाहे एक human के EMBREO को ले लें इसका representation 6 से मिलता है मतलब आपका जो जड़ है आपका जो गर्ब है ये वहाँ पर काम करता है Venus आपकी उन इच्छाओं को होड़ करता है जो आपके सबसे अंतह में चुपी होती है आपकी वो लालसाएं जो आपके अंद्रूनी आपके इनर में अंदर तक गड़ी होती है ये आपकी insecurities का नंबर भी है Venus means कि आप जिन्दगी में कहां तक तरक्टी कर सकते हैं संबंधों का नंबर भी है किसी से कैसे जुड़ पाएंगे किसी हो कैसे impress कर पाएंगे इनका मन भी करता है कि लोग हमें सुने लोग हमारे पास आएं हमसे बाते करें अकेले बन से बहुत डर लगता है पबलिक के साथ में बहुत खुश रहते हैं लाइफ में achievement भी impress करने के लिए कई बार प्राप्त करते हैं कि दूसरों को मजा आएगा और दूसरे जब मजा लेंगे तो हमें मजा आएगा अपने लिए समय नहीं निकाल पाते हैं कई बार प्रेम संबंदों में बहुत फ़स जाते हैं दिल के भूले हैं समझ नहीं आता कब नहीं लगाना दिल बार बार दिल लगा बैठते हैं एक से जादा संबंध हो सकते हैं एक से जादा परिवार चला सकते हैं दूसरों की जिम्मदारी अपने उपर ले सकते हैं अपनी बातें कई बार अपने मंद से नहीं कर पाते हैं खुलकर किसी से अपने दिल का हाल कहने बाते हैं। आज के लिए मिरस के लिए नगे बाते हैं। दबाते हैं।